Hey everyone, welcome back to YouTube channel JK Paramedical Info. यहाँ पर आप लोगों का जो है post basic BSc nursing 2024, जिन candidates ने भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया था जून 22 को, जम्मू डिवीज़न वाले कैंडिडेट उनका एग्जामिनेशन सेंटर जम्मू था और कश्मीर वाले जो थे उनका एग्जामिनेशन सेंटर कश्मीर में था। यहाँ पर आपकी जो है वो लिस्ट आउट हो चुकी है। करेक्शन किस तरह से करनी है आपको, क्या इसमें रिप्रेजेंटेशन है, क्या कैटेगरी एक्सेप्ट होगी नहीं होगी, कितना मेरिट जाएगा, कितना कट ऑफ जाएगा, सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो है वो आपकी एक Provisional Merit List out हो चुकी है। इसके बाद में विद इन फाइव डेज़ के बाद आपका जो है फाइव डेज़ का आपके पास टाइम रहेगा, जिसमें कि आपको अपना नेम, डीओबी या जो कुछ भी एडिट करवाना है आगे बताता हूँ आपको मैं। उसके बाद में आपकी जो है वो एक Final list out होगी। Final list out होने के बाद उसके बेसिस पर जो आपको रैंक होंगे, then जो है वो आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी। काउंसलिंग में आपको जो है वो एक डेट दी जाती है और रैंक वन से फॉर एग्जांपल रैंक फाइव हंड्रेड तक फर्स्ट डे बुलाए जाते हैं काउंसलिंग के लिए, then second day, ऐसे करके जो है वो आपकी काउंसलिंग चलती है। तो इस पीडीएफ में यहाँ पर JKBOPEE की तरफ से आपका मेंशन है, ठीक है, कि अगर किसी को भी यहाँ पर कोई भी रिप्रेजेंटेशन अपनी सबमिट करवानी है, आपको रिजल्ट को लेकर अगर आपको कुछ इश्यूज़ हैं तो विद इन थ्री डेज़ जो है वो आपको JKBOPEE ऑफिस में जाकर आप लोग करवा सकते हैं, ठीक है। आपको वन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो फ़ी पे करनी पड़ेगी, then जो है आपको सबमिट करवा देना है। Then इसके बाद में जितने भी कैंडिडेट थे जिन्होंने डोमिसाइल के सर्टिफिकेट या फिर आप बोल लीजिए रिजर्व कैटेगरी या फिर अपनी मार्कशीट्स वगैरह अपनी रजिस्ट्रेशन सबमिट नहीं की थी फॉर्म भरते समय, आपको जो है वो काउंसलिंग के टाइम में वहाँ पर देनी पड़ेगी, या फिर जब आप एडमिशन करवाएंगे कॉलेज में तब आपको वहाँ पर शो करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप शो कर नहीं नहीं कर पाएंगे तो जो है वो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। Then next यहाँ पर क्या मेंशन है आपका कि जिन candidates को करेक्शन करवानी है, नेम में करेक्शन, पेरेंटेज में करेक्शन, डीओबी में, ठीक है, या फिर जेंडर में कोई करेक्शन करवानी है आपने, तो आप लोग जो है वो विद इन फाइव डेज़ जो है वो इस रिजल्ट जैसे आज आउट हुआ है, विद इन फाइव डेज़ आपको जो है वो जाना है, फाइव वर्किंग डेज़ में जाना है JKBOPEE ऑफिस में, वहाँ पर जाकर आपको अपनी जो भी करेक्शन करवानी है वो आप लोग करवा सकते हो, ठीक है। ये थी आपकी सारी बातें। अब आते हैं हम आपके यहाँ पर रिजल्ट पर, ठीक है। तो मेरिट कुछ ज़्यादा खास नहीं गया है इसमें, ठीक है, क्योंकि पेपर जो था आपका वो काफ़ी टफ देखने को मिला था। candidates जो है वो बोल रहे थे सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं था, उसमें क्लिनिकल वाला पोर्शन जो है वो ज़्यादा पूछा गया था, हॉस्पिटल की नॉलेज के रिगार्डिंग ज़्यादा क्वेश्चंस थे उसमें, ठीक है। तो आपके लिए टफ था तो सबके लिए ही टफ था, ठीक है, एक कैंडिडेट के लिए टफ नहीं था, मेरिट भी उसी हिसाब से जाता है। फिर कट ऑफ आपके सामने ही है। सबसे पहले अगर आप देखेंगे इस तरह से आपका सीरियल नंबर मेंशन होगा, रोल नंबर मेंशन है, नेम मेंशन है, then parentage आपकी मेंशन है, कैटेगरी मेंशन है, सब कैटेगरी, स्कोर कितने आपने जो है वो आ, किया है एग्जामिनेशन में, ठीक है। उसके बाद में आपका यहाँ पर रैंक मेंशन है, ठीक है। आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग ही आपको जो है वो रैंक अलॉट होते हैं। Then हम बात कर लें यहाँ पर रैंक आप देखेंगे सडनली वन ज़ीरो टू से then ninety one, then ninety one से डायरेक्ट eighty six, eighty five, eighty two, seventy nine, seventy seven, इस तरह से आपका स्कोर जो है वो काफ़ी ज़्यादा आपको एकदम से आपको जो है वो फॉल होता दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ अगर हम सीट्स की बात कर लें, यहाँ पर आपके पास में गवर्नमेंट कॉलेज कोई भी नहीं है, आप रिजर्व कैटेगरी कोई भी नहीं दे सकते, क्योंकि कैटेगरी आपकी जो है वो कैटेगरी वाइज आपकी जो सीट्स होती हैं वो आपको मिलती हैं गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में, बट प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में कैटेगरी का कोई भी क्राइटेरिया नहीं होता। मेरिट के हिसाब से आपको सीट्स अलॉट होती हैं, जिस जिस कॉलेज में आप बताएंगे या फिर आप जो काउंसलिंग के टाइम में जो कॉलेज की प्रेफरेंस रखेंगे उसमें आपको जो है वो सीट मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद में नियर बाय जो जो कॉलेज होगा कैंडिडेट उसमें ही पार्टिसिपेट करेगा। बट जब काउंसलिंग स्टार्ट होती है स्टार्ट होती है उससे पहले एक दिन आपका सीट मैट्रिक्स आता है, जब फर्स्ट डे की हो जाती है उसके बाद में आपका सेकंड सीट मैट्रिक्स भी आता है सेकंड डे का कि आज जो है कितनी सीट पेंडिंग्स हैं। तो टोटल नंबर ऑफ अगर हम सीट्स की बात करें तो वो है आपकी सिक्स फिफ्टी फाइव, ठीक है। सभी कॉलेजेस को मिला के सिक्स फिफ्टी फाइव आपकी सीट्स हैं। तो अगर हम मोटी मोटी बात कर लें तो रैंक आपको सीधा आ जाना है सिक्स फिफ्टी फाइव पर, ठीक है। यहाँ पर अभी रैंक पहुँचे हैं हम कितना फोर हंड्रेड फोर्टीन पर, और आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कोर कितना है thirty three point fifty score किया जिन कैंडिडेट ने, वो भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का उनको चांस मिलेगा, क्योंकि सीट्स कितनी है सिक्स फिफ्टी फाइव। अभी हम कहाँ पर रैंक हैं, रैंक वन वन फोर पर पहुँचे हैं, ठीक है। देन अगर हम आपकी नेक्स्ट बात कर लें, इसको हम थोड़ा सा अगर स्क्रॉल डाउन करेंगे, ठीक है, स्क्रॉल डाउन करने के बाद हम अगर सिक्स फिफ्टी फाइव डायरेक्ट रैंक पर आ जाते हैं, ठीक है, सिक्स फिफ्टी फाइव रैंक पर जैसे ही यहाँ पर हम पहुँचे हैं, ठीक है, यहाँ पर सिक्स फिफ्टी फाइव आप रैंक देख सकते हैं, ठीक है। आपका जो है आ, कितने मार्क्स हैं यहाँ पर ट्वेंटी फोर मार्क्स, ठीक है। तो आप मानकर चलिए कि अगर आपके ट्वेंटी फोर से ऊपर मार्क्स हैं, ट्वेंटी फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव से ऊपर आपके थर्टी हैं, थर्टी फाइव हैं, तो आप लोगों को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का जो है वो चांस मिलेगा। अब कुछ कैंडिडेट पूछेंगे कि अगर इससे कम जो कैंडिडेट होंगे, देखें आप जो है एक अगर सिक्स फिफ्टी फाइव सीट्स हैं तो सिक्स फिफ्टी फाइव रैंक तक कैंडिडेट को तो उन्होंने बुलाना ही बुलाना है काउंसलिंग के लिए, ये तो एक ओबवियस सी बात है, ठीक है। उसके बाद में अगर हम नेक्स्ट बात कर लें आपकी कि रैंक इससे नीचे गिर सकता है क्या, तो वो इस तरह से है कि मे बी हो सकता है हंड्रेड कैंडिडेट या टू हंड्रेड कैंडिडेट ज़्यादा ही काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएँ, क्योंकि हो सकता है कुछ कैंडिडेट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ना करें, कुछ की जो है वो डॉक्यूमेंट रिजेक्शन निकल जाए, या फिर कुछ नहीं एडमिशन लेना चाहते, कुछ को अपना डिज़ायरेबल कॉलेज नहीं मिले। इस तरह से आप मानकर चलिए ज़्यादा नहीं तो एक मोटा मोटा हम एक्सपेक्टेड हंड्रेड भी ज़्यादा है, और फिफ्टी कैंडिडेट मानकर चलिए कुछ ऐसे आपके जो बीच में देखने को मिल सकते हैं आपको। तो चांसेस फिफ्टी candidates के ही हैं कि यहाँ से आपको फिफ्टी कैंडिडेट नीचे और रैंक फॉल हो सकता है, बट इससे ज़्यादा फॉल नहीं होगा। तो आपको जो है वो लगभग ज़्यादा नहीं तो आपको पंद्रह से बीस दिन या फिर एक मंथ भी आपको वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी तक बीएससी नर्सिंग वालों की काउंसलिंग नहीं हुई है, जीएनएम लेटरल एंट्री वालों की नहीं हुई है, और जीएनएम वालों की अभी तक काउंसलिंग नहीं हुई है। तो सबसे पहले बीएससी नर्सिंग वालों की होगी, देन जीएनएम वालों की, देन लेटरल वालों की, देन आपकी जाकर काउंसलिंग कहीं स्टार्ट होगी, ठीक है। हो सकता है बीच में इकट्ठी भी सबकी काउंसलिंग स्टार्ट हो सकती है, कुछ बोला नहीं जा सकता, लेकिन मोटा मोटा आपको एक मंथ के लिए वेट जो है वो इसमें करना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये थे सारे अपडेट्स। इसके अलावा किसी को क्वेरीज हैं कमेंट बॉक्स में you drop a comment below. Telegram channel का लिंक और WhatsApp चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जो है वो इसलिए ज्वाइन कर सकते हैं। और इसको जो है वो रिजल्ट को डायरेक्टली वेबसाइट से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज़ हमारे Telegram चैनल पर भी पीडीएफ अपलोड होगी, वहाँ से आप जाकर इस पीडीएफ को इसलिए डाउनलोड कर सकते हैं। पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे सेट रखेंगे, लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलते रहेंगे। Thank you so much.